Hello friends, welcome to our YouTube channel TaiyariBeginners ki. इस वीडियो के माध्यम से आपको आज का करंट अफेयर स्टैटिक जीके के साथ देखने को मिलेगा। पूरा वीडियो देखिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। फर्स्ट प्रश्न है, विश्व महासागर दिवस या वर्ल्ड ओशियन डे कब मनाया जाता है? ए ऑप्शन है सात जून, बी ऑप्शन है नौ जून, डी सी ऑप्शन है आठ जून, डी ऑप्शन है जुलाई आठ। तो इसका सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। हर वर्ष विश्व महासागर दिवस आठ जून को सेलिब्रेट किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, विश्व महासागर दिवस या वर्ल्ड ओशियन डे 2021 की थीम क्या रखी गई है? ए ऑप्शन है the ocean life and livelihoods, B option है gender and ocean, C option है preventing plastic pollution and encouraging solution for a healthy ocean, D option है नन ऑफ these. तो इसका ए ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। विश्व महासागर दिवस 2021 की theme the ocean life and livelihoods रखी गई है। इस वर्ष की थीम का फोकस समुद्र के जीवन और आजीविका पर किया गया है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में खोजी गई चॉकलेट मेढक की प्रजाति का नाम क्या रखा गया है? तो हाल ही में खोजी गई चॉकलेट प्रजाति का नाम लाइटोरिया मीरा रखा गया है। तो ये ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चॉकलेट मेढक का नाम लाइटोरिया मीरा रखा गया है क्योंकि लैटिन में मीरा शब्द का अर्थ आश्चर्य या अजीब होता है। अगला क्वेश्चन, हारी, हाल ही में हैरी पॉटर श्रृंखला के समान चॉकलेट मेढक कहाँ पाया गया है? A option Australia, B option है न्यू गिनी, सी ऑप्शन है न्यूजीलैंड, डी ऑप्शन है कनाडा। तो न्यू गिनी में पाया गया है। हाल ही में क्वींसलैंड विश्वविद्यालय के वैज्ञानिकों ने न्यू गिनी में चॉकलेट मेढक या लाइटोरिया मीरा की खोज की है। अगला क्वेश्चन है, ऑस्ट्रेलिया और न्यू गिनी को जोड़ने वाला लैंड ब्रिज कौन सा था? तो इसका ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। एराफुरा सेल्फ जो है ऑस्ट्रेलिया और न्यू गिनी को और अरु द्वीप समूह के बीच एक भूमि पुल का निर्माण करता है। ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल होती है कैनबरा और यहाँ की करेंसी होती है डॉलर। सबसे बड़ा शहर यहाँ का सिडनी है। ऑस्ट्रेलिया को खेल कंट्री के नाम से भी जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, विश्व ब्रेन ट्यूमर दिवस मनाने की घोषणा किसने की थी? ए ऑप्शन है एमनेस्टी इंटरनेशनल, बी ऑप्शन है doctor without border, C option है world health organisation, D option है डेस्च्यूस हर्मिंटन फिल्फ। इसका जो नाम है बड़ा टफ है, इसका प्रोनाउंसिएशन आप बहुत अच्छे से कीजिएगा। ड्यूश हेंट्रोमोरिल्फ, ड्यूश हेंट्रोमोरिल्फ, ओके, डी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। ड्यूश हेंट्रोमोरिल्फ ने 2000 में विश्व ब्रेन ट्यूमर को अंतर्राष्ट्रीय स्मृति के रूप के स्मृति दिवस के रूप में घोषित किया था। अगला क्वेश्चन है, ट्यूमर की कौन सी श्रेणी कैंसर युक्त है? ई ऑप्शन है विगिन, मैलिजेंट, ए और वी दोनों, और डी ऑप्शन इनमें से कोई नहीं। तो इसका बी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। मैलिग्नेंट जो है, यदि कोशिकाएं असामान्य हैं और अनियंत्रित रूप से बढ़ने लगती हैं तो वे कैंसर कोशिकाएं हैं और ट्यूमर घातक है। ट्यूमर गैर कैंसर युक्त या कैंसर युक्त हो सकता है। अगला क्वेश्चन है, पॉक्सो अधिनियम के अनुसार किस बच्चे के रूप में वर्गीकृत किया गया है? ए ऑप्शन अठारह वर्ष के कम आयु का कोई भी, बी ऑप्शन है सोलह वर्ष से कम आयु का कोई भी, सी ऑप्शन है दस वर्ष से कम आयु का कोई भी, डी ऑप्शन है तेरह वर्ष से कम उम्र का कोई भी। तो इसका ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, पॉक्सो अधिनियम 2012 के अनुसार यदि एक बच्चा कोई भी व्यक्ति जिसकी आयु 18 वर्ष से कम है वो पॉक्सो अधिनियम के तहत आता है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन पॉक्सो अधिनियम के बारे में सही है? पहला कथन, इसमें यौन उत्पीड़न, बच्चों को प्रताड़ित करने वाली पोर्नोग्राफी शामिल है। बी ऑप्शन, अधिनियम के अनुसार बाल शोषण के मामलों की रिपोर्ट करना अनिवार्य है। पहला सही है या दोनों सही हैं या दूसरा ऑप्शन सही है? तो इसमें कहीं नहीं दोनों ही बातें बिल्कुल करेक्ट रहती हैं। पॉक्सो अधिनियम को 19 जून 2012 को राष्ट्रपति की सहमति से प्राप्त हुई और इसे 20 जून 2012 को भारत के राजपत्र में अधिसूचित किया गया। इसमें यौन उत्पीड़न, पोर्नोग्राफी और अन्य शामिल हैं। अधिनियम के अनुसार ऐसे मामलों की रिपोर्ट करना अनिवार्य है। यदि कोई ऐसा करने में विफल रहता है तो उसे भारी जुर्माना या छः महीने का कारावास का सामना करना पड़ सकता है। अगला क्वेश्चन है, पॉक्सो अधिनियम को किस वर्ष राष्ट्रपति की सहमति प्राप्त हुई थी? ए ऑप्शन है 2011, बी ऑप्शन है 2012, सी ऑप्शन है 2013, डी ऑप्शन है 2016। तो इसका बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। पॉक्सो अधिनियम को 19 जून 2012 को राष्ट्रपति की सहमति प्राप्त हुई और इसे 20 जून 2012 को भारत के राजपत्र में अधिसूचित किया गया था। अगला क्वेश्चन है, जून 2021 में रक्षा मंत्रालय ने किस संगठन के साथ 11 हवाई अड्डा निगरानी रडार के लिए एक खरीद समझौते पर समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये ऑप्शन है महिंद्रा, इसका उत्तर हो जाएगा Mahindra Telephonics integrated system limited के साथ रक्षा मंत्रालय ने 11 हवाई अड्डा निगरानी रडार के लिए समझौते हस्ताक्षर किए हैं। ठीक है, रक्षा मंत्रालय की बात हो रही है तो सबसे पहले समझिएगा रक्षा मंत्री कौन है? राजनाथ सिंह जी। इनका निर्वाचन क्षेत्र लखनऊ उत्तर प्रदेश है। लखनऊ उत्तर प्रदेश की राजधानी भी है और लखनऊ गोमती नदी के किनारे बसा हुआ शहर है। रक्षा मंत्रालय ने भारतीय नौसेना और भारतीय तटरक्षक बल के उपयोग के लिए 11 हवाई अड्डा निगरानी रडार की खरीद के लिए Mahindra Telephonics integrated systems limited के साथ 323.47 करोड़ रुपए के अनुबंध पर हस्ताक्षर किए हैं। खरीदे और बनाए श्रेणी के तहत 11 रडार विकसित किए जाएंगे। अगला क्वेश्चन है, 2022 में वैश्विक बेरोजगारी दर डैश होने का अनुमान है डैश द्वारा जारी World Employment and Social Outlook Trends 2021 report के अनुसार। तो 2022 में वैश्विक बेरोजगारी दर 5.7% होने के अनुमान है, जो अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक संगठन द्वारा जारी World Employment and Social Outlook Trends 2021 report के अनुसार कहा गया है। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन ने World Employment and Social Outlook Trends 2021 शीर्षक से एक जारी, एक रिपोर्ट जारी की जिसमें कहा गया है कि वैश्विक बेरोजगारी दर 2022 में 5.7 परसेंट, दो हज़ार इक्कीस में 6.3 परसेंट होगी, 2023 तक वैश्विक नौकरियों में कोई रिकवरी नहीं होगी। आईएलओ की बात करें अगर, Indian labour sorry international labour organisation की बात करें तो इसके महानिदेशक गाय राइडर हैं, मुख्यालय जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। अगला क्वेश्चन है, किस बैंक ने जून 2021 में नाविकों के लिए एक विशेष अनिवासी बचत खाता शुरू किया है? तो फेडरल बैंक ने नाविकों के लिए एक विशेष अनिवासी बचत खाता शुरू किया है। निजी क्षेत्र के ऋणदाता फेडरल बैंक ने नाविक वर्ग के लिए विशेष एनआर नॉन रेजिडेंट बचत खाता योजना शुरू की है। फेडरल बैंक के MD and CEO Shyama Srinivasan है, मुख्यालय अलवा केरला में है और फेडरल बैंक की tagline your perfect banking partner है। अगला क्वेश्चन है, टू मेगा पाइप्ड पेयजल आपूर्ति परियोजना की स्थापना के लिए कितने डैश को दो सौ चौवन करोड़ रुपए मंजूर किए गए थे जो कि ग्रामीण बुनियादी ढांचा विकास के तहत था? तो टू मेगा पाइप्ड पेयजल आपूर्ति परियोजना की स्थापना के लिए ओडिशा को दो सौ चौवन करोड़ रुपए मंजूर किए गए थे जो नाबार्ड के ग्रामीण बुनियादी ढांचा विकास कोष के तहत था। National bank for agriculture and rural development ने उड़ीसा में दो मेगा पाइप पेयजल आपूर्ति परियोजना की स्थापना के लिए दो सौ चौवन करोड़ रुपए के रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड को मंजूरी दी है। नाबार्ड की अगर बात करें तो इसकी स्थापना जो हुई थी 12 जुलाई उन्नीस सौ बयासी में हुई थी और अध्यक्ष इसके गोविंद राजुलू चिंताला जी हैं, मुख्यालय मुंबई महाराष्ट्र में है। उड़ीसा राज्य की बात आई है तो उड़ीसा डे या उत्कल डे एक अप्रैल को मनाया जाता है क्योंकि उड़ीसा का गठन एक अप्रैल 1936 को हुआ था। उड़ीसा के सीएम नवीन पटनायक जी हैं, राज्यपाल गणेशी लाल जी हैं। Bhitarkanika national park, Nandankanan zoological national park Odisha राज्य में अवस्थित है। चिल्का लेक जो कि खारे पानी की लैगून लेक है वह भी उड़ीसा राज्य में अवस्थित है। कोणार्क सन टेम्पल भी उड़ीसा राज्य में अवस्थित है जिसे ब्लैक पैगोडा टेम्पल के नाम से भी जाना जाता है। कोणार्क सन टेम्पल का निर्माण किन्होंने कराया था? नरसिंह देव द्वितीय ने कराया था। ये सारी बातें उड़ीसा राज्य से याद रखिएगा। उड़ीसा के चांदीपुर डिस्ट्रिक्ट में बहुत सारी मिसाइल्स का सफलतापूर्वक परीक्षण किया जाता है, जैसे कि पिनाक मिसाइल है ना, और ब्रह्मोस मिसाइल इत्यादि का। उड़ीसा के व्हीलर द्वीप का नाम बदलकर एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप कर दिया गया है। तो ये सारी बातें उड़ीसा राज्य से याद रखिएगा। जून 2021 में सेबी ने सिक्योरिटीज़ रेगुलेशन में द्विपक्षीय सहयोग के लिए commission de surveillance du secteur financier के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए। सीएसएसएफ किस देश का वित्तीय नियामक है? तो यह लग्जमबर्ग का नियामक है। सेबी और Luxembourg commission de surveillance du secteur financier ने आपसी सहयोग और तकनीकी सहायता के लिए एक द्विपक्षीय समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। सिक्योरिटीज़ बोर्ड ऑफ एक्सचेंज ये इंडिया की स्टॉक एक्सचेंज एजेंसी है और इसके हेड जो हैं अजय त्यागी जी हैं एंड इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है।
अगला क्वेश्चन है, ईगल एक्ट जो हाल ही में सुर्खियों में था वह किस देश से संबंधित है? ये अमेरिका से संबंधित है। रोजगार आधारित ग्रीन कार्ड पर प्रति देश की सीमा को समाप्त करने के लिए अमेरिकी प्रतिनिधि सभा सॉरी सभा यूएस हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव ने एक कानून पेश किया गया। इस नए कानून को ईगल एक्ट 2021 कहा जाता है। वर्तमान में अमेरिका द्वारा वीजा जारी करने पर सात परसेंट प्रति देश की सीमा तय की गई है। यदि इस कानून को सीनेट द्वारा मंजूरी दे दी जाती है तो इससे बहुत से भारतीय पेशेवर और उनके परिवारों के सदस्यों को लाभ होगा जो अमेरिका जाना चाहते हैं। अमेरिका की अगर बात आई है तो अमेरिका की कैपिटल होती है Washington Washington D C C M O sorry यहाँ के प्रेसिडेंट जो हैं जो बाइडेन हैं, वाइस प्रेसिडेंट कमला हैरिस जी हैं। यहाँ की करेंसी डॉलर चलती है, यूएसडी डॉलर। ओके, तो ये सारी बातें अमेरिका से याद रखिएगा। यहाँ की संसद को सीनेट कहा जाता है। अगला क्वेश्चन, हाल ही में विकसित चिप ऑफ तकनीक का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य है डेटा प्राप्त करना। Central forensic science laboratory Hyderabad के वैज्ञानिकों ने एक स्वदेशी चिप ऑफ टेक्निक विकसित की है। इस तकनीक का मुख्य उद्देश्य लॉक्ड और गंभीर रूप से क्षतिग्रस्त स्मार्टफोन से एंटीक्रिप्टेड डेटा को प्राप्त करना है। इससे जांच एजेंसियों को अपराधियों के खिलाफ विश्वसनीय सबूत पेश करने में मदद मिलेगी। अगला क्वेश्चन है, SAGE senior care ageing growth engine किस केंद्रीय मंत्रालय की पहल है? तो ये सामाजिक न्याय और आधिकारिक मंत्रालय की पहल है। सामाजिक न्याय और आधिकारिक मंत्री जो है थावरचंद गहलोत जी हैं, उन्होंने virtually SAGE senior care ageing growth engine पहल लॉन्च की है। उन्होंने सेज पोर्टल भी लॉन्च किया जिससे बुजुर्ग व्यक्तियों द्वारा उत्पादों और सेवाओं के लिए उपयोग किया जा सकता है। अगला क्वेश्चन है, एएमबी किस बीमारी के इलाज के लिए आईआईटीएच द्वारा विकसित नैनो फाइबर आधारित टैबलेट हैं? तो ये काला आजार आधारित टैबलेट हैं। भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान हैदराबाद के शोधकर्ताओं ने एम्फोटेरिसिन बी की नैनोफाइबर आधारित गोलियां विकसित की हैं जिन्हें एएमबी कहा जाता है। काला आजार को ठीक करने के लिए एम्फोटेरिसिन बी की नैनोफाइबर गोलियां बनाने का यह पहला प्रयास था। चूँकि काला आजार उपचार का उपयोग वर्तमान में म्यूकोरमाइकोसिस के उपचार के रूप में किया जा रहा है, इसका उपयोग कोविड उपचार के बाद फंगल संक्रमण के इलाज के लिए किया जा सकता है। अगली न्यूज़ है, जून 2021 में हुई आरबीआई की मौद्रिक नीति समिति की बैठक के बाद रेपो दर डैश तय की गई है। तो रेपो रेट फोर परसेंट तय की गई है। गवर्नर शक्तिकांत दास की अध्यक्षता में भारतीय रिजर्व बैंक की छह सदस्यीय मौद्रिक नीति समिति ने बेंचमार्क ब्याज दर को अपवर्तित अपरिवर्तित रखा है। रेपो रेट को चार परसेंट और रिवर्स रेपो रेट को three point three five percent रखा गया है। इसके साथ ही रेपो रेट लगातार छठी बार अपरिवर्तित रहा है। कोरोना वायरस अनिश्चितता और मुद्रास्फीति की आशंका के बीच यह निर्णय लिया गया है। अगली न्यूज़ है ईगल एक्ट जो कि हाल ही में संबंधित है किससे? ये न्यूज़ रिपीट हो गई है, ये भी रिपीट है न्यूज़। हम्म, हम्म। चलो, तो ये इतने ही CurrentAffairs का क्वेश्चंस थे, ये सारी न्यूज़ेस जो हैं रिपीट हो गई हैं। कैसा लगा आपको वीडियो ज़रूर बताइए। लाइक कमेंट शेयर करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ऐसे ही नए नए अपडेट पाने के लिए। आप अगर इंग्लिश CurrentAffairs सुनना चाहते हैं, देखना चाहते हैं तो आप हमारे दूसरे वीडियो को भी देख सकते हैं, और ऑडियो सुनना चाहते हैं तो आपको वीडियो में डिस्क्रिप्शन, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा खबरी प्लेटफॉर्म का, वहाँ से आप ऑडियो सुन सकते हैं। चाहे आप CurrentAffairs हिंदी का सुने या टॉप अपडेट सुने या फिर इंग्लिश CurrentAffairs सुने। और इंग्लिश CurrentAffairs का भी वीडियो आना शुरू हो गया है तो आप उसे भी देखिए। अगर आप इंग्लिश कंटेंट प्राप्त करना चाहते हैं तो वहाँ से आपको मिल जाएगा स्टैटिक जीके के साथ। ओके, और अपने कोई ओपिनियन हो, सजेशन हो, क्वेरी हो, कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा और उसको लिया जाएगा और आपकी सजेशन को भी लिया जाएगा और आपकी क्वेरी को भी फुलफिल किया जाएगा पूरी तरह से। ओके, और टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक प्राप्त हो जाएगा, वहाँ से आपको क्लास की पीडीएफ भी प्राप्त हो जाएगी। अगर आप चाहते हैं कि क्लास की पीडीएफ मिले तो वहाँ पे टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करने के बाद वहाँ पे आप मैसेज कर सकते हैं पीडीएफ, तो वहाँ से आपको पीडीएफ मिल जाएगा। आप अपनी तैयारी बूस्टअप कर सकते हैं और रिवीजन के लिए भी पीडीएफ को प्राप्त कर सकते हैं। आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद वीडियो वॉच करने के लिए। आप सभी का दिन शुभ हो।